Hello everyone, welcome to wifistudy studios which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 1000 GK GS के क्वेश्चन सीरीज का पार्ट 3, जिसमें हम कवर कर रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को, जो कि railway और ssc दोनों एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा और अनअकैडमी पर कोई भी आपको सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो आप स्टडी टेन कोड लगा के ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी प्रोफाइल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अनअकैडमी पर मेरी क्लासेज जो होती हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा अगर आप मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर लेते हैं, या फिर डायरेक्ट जाइए सौरभ मलिक नाम सर्च करिए और फॉलो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, और प्लीज़ वीडियो का एंड तक देखिएगा, इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए तो पहले क्वेश्चन का आंसर बताइए।
Of periodic table have similar chemical properties, इसका आंसर बताइए। बिल्कुल दोस्तों ग्रुप हो जाएगा, यानी कि option B is the right answer. देखिए ग्रुप कितने होते हैं दोस्तों, ग्रुप होते हैं आपके 18। पीरियड कितने होते हैं, 7 पीरियड होते हैं। सीरीज कितनी होती है, 20 सीरीज होती है, और ब्लॉक आपके 4 होते हैं, ये सभी को पता ही होगा। ठीक है, तो ये चीज़ आपको जरूर याद रखनी है, एग्जाम में इनमें से भी कई बार क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, समूह 17 के तत्वों को कहा जाता है। समूह 17 के तत्वों को दोस्तों क्या कहा जाता है, फटाफट से आंसर बता दीजिए। बिल्कुल इसको कहा जाता है हेलोजन्स, यानी कि ऑप्शन दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। Very good. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, number of groups in D block are. आपसे पूछा गया डी खंड में समूहों की संख्या कितनी होती है। वेरी गुड, देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 10, यानी कि ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, परमाणु क्रमांक 118 वाले अंतिम तत्व का नाम रखा गया है। इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, ऑर्गेनसन, यानी कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। ठीक है, वेरी गुड। देखिए आपको ना हर एक क्वेश्चन का आंसर करना है, और यार एक बार लाइक वाइक शेयर वेयर कर दो, ठीक है, जो भी स्टूडेंट अभी देख रहे हैं शेयर तो कम से कम कर ही दीजिए। सर्वाधिक घनत्व का तत्व है, एलिमेंट विद मैक्सिमम डेंसिटीज। बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑस्मियम, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, ये railway में भी आ चुका है, ssc में भी और कई दूसरे एग्जाम्स में भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस तत्व का क्वथनांक सबसे कम है, which element has lowest boiling point.
वेरी गुड। इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? Helium. Helium is the right answer. तो यह आपको याद रखना है भाई, ठीक है। और एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि अगर आप अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं दोस्तों तो स्टडी टेन कोड लगा के ज्वाइन कर सकते हैं। सर्वोच्च गलनांक वाला तत्व कौन सा है? Element with highest melting point is. बिल्कुल सही है दोस्तों, हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट जो एलिमेंट है वो टंगस्टन है, यानी कि आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही बेहतरीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, परमाणु क्रमांक एक से खाली स्थान तक के तत्व प्राकृतिक रूप से भी पाए जाते हैं। तो गाइज एक से लेकर के 94 तक, चौरानवे तक के एलिमेंट प्राकृतिक रूप से भी पाए जाते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आप सी मार्क कर देंगे। Very good. अगला क्वेश्चन है, सुएज नहर खुलने तथा गांधी जी के जन्म के वर्ष ही खालिस्तान ने पहली पहचानी जा सकने योग्य आवर्त सारणी को प्राकृत प्रकाशित किया था। बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा मेंडलीफ, इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार आ चुका है। Well done. चले अगला क्वेश्चन आता है, पहले ज्ञात तत्वों की संख्या अधिक नहीं थी। फ्रांस की क्रांतिकारियों के हाथों मारे जाने वाले पहले किसने 1789 में 33 तत्वों की सूची प्रकाशित की थी? बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा एंटोनी लेविसिसर, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। B is the right answer. और ये दोस्तों फादर ऑफ केमिस्ट्री भी इनको कहा जाता है, तो ये जरूर आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, समूह एक से अट्ठारह को क्रम अनुसार खाली स्थान से खाली स्थान तक कहा जाता है। बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा अल्कली मेटल्स नोबल गैसेस, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। Very good. नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, ऊपर से नीचे आने पर प्राय क्रम होता है।
बिल्कुल इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। विद्युत धनात्मक कम होती है, विद्युत धनात्मकता दोस्तों कम होती है, आ, बिल्कुल बॉटम टू अप और लेफ्ट टू राइट, तो दोनों रहेंगे। ऑप्शन यहाँ पर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट है from left to right the atomic radius क्या होती है दोस्तों? इंक्रीज होती है, डिक्रीज होती है, रिमेन कांस्टेंट रहती है, there is no general trend. Guys इस क्वेश्चन का सही आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि डिक्रीज। ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट है चालकोजन में आते हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, ये काफ़ी स्टूडेंट का गलत गया है तो नोट कर लीजिएगा। किस तत्व की सर्वाधिक विद्युत ग्राह्यता होती है? Which element has the highest electron efficiency. इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा फ्लोरीन, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। Well done. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सबसे बाहरी कक्ष में जाने की बजाय दूसरी बाहरी कक्ष में इलेक्ट्रॉन किन तत्वों में जाता है? गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ट्रांजिशन मेटल्स, ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। निम्न में से कौन सा संक्रमण धातु है? Which of the following is a transition metal? Very good, well done. देखिए कॉपर यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट ने आंसर किया है, copper is the right answer. Next question है दोस्तों, radius in D block from left to right, ये क्या होता है?
बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे जो इसका सही आंसर रहेगा फर्स्ट डिक्रीज देन इंक्रीज वाला केस है, यानी कि ऑप्शन आपका डी रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, डी खंड के तत्व के यौगिक किस वजह से रंग दिखाते हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा डी ट्रांजिशंस, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ये हो गया ना, बी राइट आंसर हो जाएगा भाई, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा। वो वाला तो हो चुका था ना, ये वाला था ना, हाँ ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका the law of octaves was given by. बिल्कुल जल्दी से बताइए। न्यूलैंड्स दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा और जो कि बिल्कुल सही आंसर है। Very good, option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसने सुनिश्चित किया कि मेंडलीफ की सारणी में परमाणु की भार की उपेक्षा उनके नाभिक का आवेश का क्रम ही आवर्त सारणी के लिए सही रूप है। ये किसने दोस्तों सुनिश्चित किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा मोसले ने, बिल्कुल सही है, option B is the right answer. तो ये आपको याद रखना है भाई, ठीक है गाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और नेक्स्ट हम कुछ विटामिन से रिलेटेड क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे क्वेश्चन है विटामिन शब्द का पूर्ण रूप होता है, क्या होता है? विटामिन का पूर्ण रूप क्या होता है? वाइटल अमीन्स, यानी कि ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे डी हो जाएगा। ये आपको याद रखना है भाई, बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट है विटामिन का क्या होना जरूरी नहीं है? बिल्कुल डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, अमीन्स, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर है। Vitamin B four, B eight, B T, F, G, H, I, J, L, M, N आदि नहीं होते क्योंकि, बिल्कुल दोस्तों, क्योंकि ये आप तीनों रीजन पढ़िए, due to any of the above reason, यही कारण है, तो इसका सही आंसर आप ऑप्शन डी लगा सकते हैं। ठीक है, निम्न में से कौन से विटामिन जल में घुलनशील होते हैं? Which vitamins are water soluble? तो विटामिन आपका बी और सी जो है दोस्तों ये जल में घुलनशील होता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर आप ऑप्शन बी लगाएंगे। Very good. अगला क्वेश्चन है, आधिकारिक रूप से माने जाने वाले विटामिन के अलावा खालिस्तान को भी कुछ स्रोतों द्वारा चौदहवां विटामिन माना जाता है। बिल्कुल दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। ये भी क्वेश्चन जितने भी हैं सारे एग्जाम में आए हुए पूछ रहा हूँ, तो इम्पोर्टेंट तो ये है ही ऑब्वियसली। निम्न में से कौन सा विटामिन नहीं है? डिमेंटिया दोस्तों विटामिन नहीं है, तो यहाँ पे आप ऑप्शन डी लगाने वाले हैं। ठीक है, निम्न में से कौन सा रोग विटामिन बी वन की कमी से हो सकता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बेरी बेरी, तो right answer is option B. Next है, विटामिन बी वन का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो विटामिन बी वन का दोस्तों वैज्ञानिक साइंटिफिक नेम थायमीन है, यानी कि ऑप्शन आपका करेक्ट रहेगा सी। विटामिन बी टू का वैज्ञानिक नाम, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों राइबोफ्लेविन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर। और देखिए यहाँ पे नाइसिन दोस्तों विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम होता है, ये भी मैं बता देता हूँ बी थ्री का। और पायरोडॉक्सिन जो ये होता है ये बी सिक्स का होता है, बायोटीन होता है बी सेवन का, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट है प्लेग्रा किस विटामिन की कमी से होता है?
तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था विटामिन बी थ्री जिसका केमिकल नेम क्या है, नाइसिन, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। फोलिक एसिड दोस्तों ये बी नाइन का होता है, बी नाइन। बायोटीन का मैंने अभी बताया था बी सेवन, ठीक है, ये याद कर लीजिए आप क्योंकि ये एग्जाम में आते ही आते हैं। और ये अभी मैंने बताया था बी टू के लिए। चलिए नेक्स्ट, पेंटोथेनिक अम्ल किसका दूसरा नाम है? तो ये दूसरा नाम है विटामिन बी फाइव का। ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। एनीमिया किसकी कमी से हो सकता है? तो एनीमिया दोस्तों can be cause due to deficiency of vitamin B six, deficiency of vitamin B nine, deficiency of vitamin B twelve, all of the above इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। नेक्स्ट है, किस विटामिन में कोबाल्ट धातु पाई जाती है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा साइनो कोबालामाइन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर। नेक्स्ट है, अति विटामिनीकरण का अर्थ होता है। तो गाइज इसका सही आंसर हो जाएगा एक्सिस ऑफ विटामिन्स। तो यहाँ पर सही आंसर आपका बी बन जाएगा। Very good. नेक्स्ट है, स्कर्वी के इलाज की खोज किसने की? कोशिका में जोसेफ प्रिस्टली द्वारा किस की खोज हो गई? तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, सॉफ्ट ड्रिंक इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, soft drink is the right answer. Vitamin D की कमी से कौन सा रोग होता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा टेंटेनी इन्फेंट्स, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर बन जाएगा।
नेक्स्ट है प्रजनन क्षमता हार्मोन कौन सा होता है? Which vitamin is known as fertility vitamin? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों ऑप्शन ई यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है which of the following vitamin is not fat soluble, तो जो फैट में घुलनशील नहीं है वो विटामिन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट है vitamin K is important for, तो सभी को पता है रक्त का थक्का जमाने के लिए। ठीक है, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन हो गया। Next, deficiency of which vitamin is rate, sorry rate नहीं होगा यार, डेफिशिएंसी ऑफ विच, हाँ रेयर होगा। Deficiency of which vitamin is rare, तो विटामिन ई की डेफिशिएंसी बहुत ही रेयर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है मॉरिटोनिया को किस देश से आज़ादी मिली थी? तो guys what is the right answer? Mauritania को किस देश से आज़ादी मिली थी? तो रशिया से। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा रशिया। नेक्स्ट है फॉर्च्यून 500 2019 रिपोर्ट शीर्ष स्थान पर कौन सी कंपनी दोस्तों? बिल्कुल इसका सही आंसर हो जाएगा वॉलमार्ट दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि option A is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट, राष्ट्रीय एल्यूमिनियम कंपनी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा भुवनेश्वर, यानी कि option B is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है जयपुर को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में कहाँ शामिल किया गया? तो गाइज ये शामिल किया गया बाकू में, यानी कि ऑप्शन आपका हो जाएगा सी राइट आंसर। नेक्स्ट है बेपी कोलंबो मिशन किस ग्रह से संबंधित है? तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा गाइज मरकरी, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी कि option C is the right answer. Bharat का प्रथम नियंत्रक और लेखा परीक्षक कौन था?
इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वी नरारी राव, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, और देखिए नेक्स्ट पर जाने से पहले मैं फिर से बता दूं कि आप अगर अनअकैडमी पर कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं, फॉर ऑल अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन दोस्तों, कोई किसी भी एग्जाम के लिए आपको डिस्काउंट कोड जो अप्लाई करना है वो स्टडी टेन लगाना है, ठीक है। इस कोड को लगाने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, जिस भी कैटेगरी में आप इसको लगाएंगे आपको डिस्काउंट मिलेगा, और जितने भी एजुकेटर उस कैटेगरी में पढ़ा रहे हैं उन सबके कोर्सेज आप देख पाओगे। नेक्स्ट है युग पुरुष भारत रत्न अटल जी द्वारा लिखी, आ, लिखित पुस्तक है, तो इसका आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा रमेश पोखरियाल निशांक, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। Very good. नेक्स्ट है नव कला कुरिची जिला किस राज्य में स्थित है? नव कलाकुरिची जिला किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों हो जाएगा तमिलनाडु में, ठीक है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। देश का पहला हाथी पुनर्वास केंद्र कहाँ खोला गया? देश का पहली, पहला हाथी पुनर्वास केंद्र दोस्तों खोला गया है केरल में, तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन वन हो जाएगा। रानी अबक्का फोर्स किस शहर से संबंधित है? Rani Abbakka force related to which city? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा बेंगलुरु, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है बिहार केसरी के नाम से कौन जाना जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा श्री कृष्णा सिंह, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है बिहार का पहला स्टार्टअप हब कहाँ स्थापित किया गया है? Where Bihar first startup hub has been stabilised. इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों पटना हो जाएगा, यानी कि option B is the right answer. Next है कुंवर सिंह की मृत्यु वर्ष खालिस्तान में हुई। कुंवर सिंह की मृत्यु दोस्तों कब हुई थी? बिल्कुल अट्ठारह सौ अट्ठावन में, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रवृत्ति थी।
इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा इंडियन एसोसिएशन, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे हैं, अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो प्लीज़ एक बार लाइक वाले बटन को प्रेस कर दीजिए और शेयर कर दीजिए यार अपने ग्रुप ग्रुप में जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन्ना का निवास स्थान स्थित है कहाँ पर? जिन्ना का निवास स्थान दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो ये निवास स्थान दोस्तों स्थित है कराची में। ठीक है, ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। नेक्स्ट है, भारत के कितने राज्य पूर्वी तट से लगते लगे हुए हैं? तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा चार राज्य। नेक्स्ट है, भारतीय मुद्रा का नई नया प्रतीक खालिस्तान द्वारा डिजाइन किया गया है। भारतीय मुद्रा का नया प्रतीक खालिस्तान द्वारा डिजाइन किया गया है। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा उदय कुमार, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। न्यायाधीशों की संख्या सुप्रीम कोर्ट में खालिस्तान द्वारा बदला जा सकता है। किसके द्वारा बदली जा सकती है दोस्तों? बाय पार्लियामेंट, यानी कि संसद द्वारा। तो सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न और मैग्सेसे पुरस्कार कब दिया गया? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 1998 एंड 1965, यानी कि option A is the right answer. Bhutan का राष्ट्रीय खेल क्या है? What is the national game of Bhutan? तो दोस्तों तीरंदाजी भारत का, ओ सॉरी भूटान का नेशनल गेम है। विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा 17 मई को। ठीक है, option C is the right answer. Next है, इनमें से कौन सा महाद्वीप आर्कटिक सर्कल से नहीं गुजरता है? कौन सा महाद्वीप आर्कटिक सर्कल से नहीं गुजरता है? तो गाइज अफ्रीका इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। कौन सा देश में कोयले का सर्वोच्च भंडार है?
दोस्तों कौन सा देश में कोयले का सर्वोच्च भंडार है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा USA. Right answer is option D. Bharat का सबसे पुरा, पुराना उच्च न्यायालय कौन सा है? दोस्तों भारत का सबसे पुराना उच्च न्यायालय है कलकत्ता हाई कोर्ट, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जिकिया किस नदी का प्राचीन नाम है? इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों व्यास हो जाएगा, यानी कि option B is the right answer. Next है, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन ताना भगत आंदोलन से जुड़ा है? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, और आप बिल्कुल सही है, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। पानीपत के तीसरे युद्ध के समय मुगल शासक कौन था? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा शाह आलम द्वितीय। ठीक है, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। One life is not enough पुस्तक के लेखक कौन है? One life is not enough पुस्तक के लेखक कौन है? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहने वाला है? नटवर सिंह। ठीक है, right answer is option B Natwar Singh. चलिए अगला क्वेश्चन, पैथोलॉजी के जनक कौन है? पैथोलॉजी के जनक कौन है? बिल्कुल सही दोस्तों, रेडोल्फ विचरो, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। गन मेटल में कॉपर का प्रतिशत दोस्तों कितना होता है? गन मेटल में कॉपर का प्रतिशत कितना होता है? तो 88% दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय से उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनने वाले कौन थे?
दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा तिराथ सिंह ठाकुर, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर बन जाएगा। Very good. शक एवं गुप्त संवत के बीच कितने वर्षों का अंतर है? गाइज राइट आंसर हो जाएगा 241 वर्षों का, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी ने जिस आश्रम को बनाया कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा ये स्थित है डरबन में, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर ए मेहर प्रार्थना स्थल है। दर ए मेहर प्रार्थना स्थल है पारसी का। किसका दोस्तों? पारसी, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस गुप्त शासक के सिक्के पर अश्व पूजा करते हुए उसकी पत्नी का चित्र मिलता है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों समुद्रगुप्त, यानी कि राइट आंसर जो ऑप्शन बी। किस गुप्त शासक को सरकारी की पदवी मिली? तो ये पदवी मिली है चंद्रगुप्त द्वितीय को, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। केंद्र राज्य संबंधों की पुनर्जांच के लिए कौन सा आयोग स्थापित किया गया था? तो गाइज ये आयोग स्थापित किया गया था पुंछी आयोग, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के राज्य में विभिन्न अलगाववादी आंदोलन के संबंध में निम्नलिखित मिलान करें। तो यहाँ पे आपको बताना है दोस्तों कौन सा आंदोलन कहाँ पे हुआ था। गुजरात में कौन सा हुआ था दोस्तों? सौराष्ट्र, तो ये हो जाएगा आपका सेकंड। महाराष्ट्र, विदर्भ और पश्चिम बंगाल आपका हो जाएगा, गोरखपुर आसाम में हो जाएगा ये। तो पहले का दूसरा केवल यहाँ पे सी ऑप्शन में दिख रहा है, तो बस आप इसको लगा दीजिए। Right answer is option C, got it. चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा मूल संरचना का हिस्सा है?
दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा वैधानिक प्रक्रिया यानी कि लेजिस्लेटिव प्रोसीजर, ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत की राजनीतिक शक्ति का मुख्य स्रोत क्या है? What is the main source of political power in India? Bharat का संविधान, द कॉन्स्टिट्यूशन दोस्तों, राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विभिन्न राज्यों के अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित विशेष प्रावधान संविधान के किस अनुसूची में किए गए हैं? दोस्तों ये किए गए पांचवी अनुसूची में, यानी कि आपका ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए वेरी गुड। 1964 में गठित अंतरिम सरकार में कार्यकारी परिषद का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? बिल्कुल गुद्देदार पुष्पासन दोस्तों खाया जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए सही उत्तर बन जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन शरीर के लिए विटामिन डी पैदा करता है? Which one of the following produce vitamin D for body? तो गाइज स्किन इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि त्वचा। नेक्स्ट है, भारत के अतिरिक्त और कितने देश अपना स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को मनाते हैं? तो देखिए दोस्तों 15 अगस्त को भारत के अलावा 5 देश और हैं जो स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। कौन कौन से देश है दोस्तों? साउथ कोरिया है, ठीक है, और बरीन है, कोंगो है, और कौन सा है? नॉर्थ कोरिया है, एक और है, हाँ लिंकेटिस्टीन नाम का एक देश है, तो ये पांच देश हैं और छठा अपना भारत। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय गीत उत्सव 2018 किस स्थान पर आ, मनाया गया? बिल्कुल दोस्तों, ये मनाया गया इंडिया में, यानी कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, यूकिया अमोनो की मृत्यु 18 जुलाई उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को हुई थी, वह किस संगठन से संबंधित थी? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा International Atomic Energy Agency, option A is the right answer. Abel पुरस्कार किस देश द्वारा दिया जाता है? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा नॉर्वे। ठीक है, option A is the right answer. Next है, मलेरिया का टीका विश्व के विश्व में सबसे पहले किसने लॉन्च किया? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा मलावी, यानी कि option A is the right answer. Next है, निम्नलिखित में से कौन सा मकबरा दिल्ली में स्थित है? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा औरंगजेब, यानी कि option D is the right answer. Next है, गलाथिया राष्ट्रीय उद्यान किस स्थान पर स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा अंडमान एंड निकोबार, यानी कि option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, कटक और मुरादाबाद शहर किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा महानदी और रामगंगा, यानी कि ऑप्शन आपका ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था? तो भारत में सबसे पहले दोस्तों जजिया कर लगाया था औरंगजेब ने, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पंचतंत्र के दौरान लिखा गया था। पंचतंत्र दोस्तों किस के दौरान लिखा गया था? तो मौर्य पीरियड में, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, शिकागो शहर किस झील के किनारे स्थित है?
इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा लेक मिशिगन, यानी कि option B is the right answer. Next है, नियाग्रा जलप्रपात की झील के बीच स्थित है। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा लेक इरी ओंटेरियो लेक, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, एंग्लो इंडिया के लिए विशेष प्रावधान किस अनुच्छेद में है? Special provision to Anglo Indians in given under which article? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आर्टिकल 336 रहेगा दोस्तों, और वो ऑप्शन में नहीं है तो आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल सिंहासन के लिए जहांगीर कब सफल हुआ था? इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा 605 में, यानी कि ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस किसके नाम थे? गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य के, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट, चलिए अगला क्वेश्चन आता है आपका, सर्वोच्च न्यायालय के खालिस्तान के तहत स्थापित किया गया था। हमारे देश का दो, दोस्तों आपका सुप्रीम कोर्ट है वह setup under regulating act, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। तो supreme court was setup under regulating act. चलिए, और ये देखिए एक बार वो ये भी मैं बता देता हूँ, फोर्ट विलियम कलकत्ता में न्यायपालिका के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 1774 से आ, में हुई थी, और ये आपको याद रखना है। कब हुई थी दोस्तों? 1774 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, और नेक्स्ट है दोस्तों, सेंट्रल प्रोविनेंस और बरार को अब जाना जाता है किस नाम से? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश, यानी कि option C is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, एक द्वीप पर निर्मित भारत का बड़ा नगर है। There is a big city of India built on an island. इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा मुंबई। करेक्ट आंसर मुंबई हो जाएगा, यानी कि option D is the right answer. Very good. Next question है, सुप्रीम कोर्ट के किस जज ने महाअभियोग ला, लाने की असफल कोशिश की थी? तो सुप्रीम कोर्ट के किस जज ने महाअभियोग लाने की असफल कोशिश की थी? इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा जस्टिस रामास्वामी, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, D is the right answer, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान ने देश की पहली गैर कांग्रेसी सरकार का नेतृत्व किया। सबसे पहली गैर कांग्रेस सरकार का नेतृत्व दोस्तों किसने किया था? तो बिल्कुल सही आपका यहाँ पे आंसर जाना स्टार्ट हो गया है, बहुत ही बढ़िया। मोरारजी देसाई दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी कि option B is the right answer. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपका क्या कहता है, देखिए फॉर ऑल अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन दोस्तों आप रेफरल कोड यूज कर सकते हैं स्टडी टेन। आप चाहे किसी भी एग्जाम की क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं अनअकैडमी प्लस पे, और चाहे आप किसी भी एजुकेटर को देखना चाहते हैं, आपको रेफरल कोड स्टडी टेन ही यूज करना है, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, ये ज्वाइनिंग प्रोसेस है, देख लीजिएगा। 18वीं सदी में भारत ने लड़े गए युद्धों का निम्नलिखित में से सही कलानुक्रम कौन सा है? जल्दी से बताइए। बिल्कुल यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ सही आंसर आपका हो जाएगा। देखिए सबसे पहले अंबर युद्ध, ठीक है, फिर आपका अंबर युद्ध के बाद प्लासी युद्ध, और आ, हाँ ये सही है, फिर वांडीवासा का युद्ध हो जाएगा, फिर बक्सर का युद्ध है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। सबसे पहले अंबर युद्ध हुआ, फिर प्लासी, फिर आ, आपका वांडीवासा, और उसके बाद बक्सर युद्ध हुआ। तो इसको आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, वित्तीय आपातकाल के दौरान राज्य विधानमंडलों द्वारा पारित सभी मनी बिल की सहमति की आवश्यकता होती है। तो जल्दी बताइए दोस्तों, during a financial emergency all money bills passed by state legislatures require the consent of. इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों राष्ट्रपति हो जाएगा, president is the right answer. Well done. Next question क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में सर्वोच्च पद एक आईएएस अधिकारी खालिस्तान के लिए कमान कर सकता है। What is the right answer guys? बिल्कुल सही है, कैबिनेट सेक्रेटरी के लिए, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन अंग्रेज जहांगीर के समय में भारत नहीं आया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा राल्फ फिच, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। Ralph Fitch is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्राणी को आ, हरे सिस्टम के रूप में भी जाना जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आपने यहाँ पे किया है, एकल जो आपका सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम होता है, ये इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. Next है दोस्तों, 1977 के लोकसभा चुनाव में श्रीमती गांधी को किसने हराया था? जल्दी बताइए फटाफट। बिल्कुल राज नारायण दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही उत्तर बन जाएगा। नेक्स्ट है, प्रथम कर्नाटक युद्ध की समाप्ति किस संधि से हुई? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ट्रीटी सापेल की संधि। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी कि option A is the right answer. अगला क्वेश्चन है, भारतीय सॉरी भारत की संविधान सभा के एक सदस्य, मास्को में भारत के पहले राजदूत और ऑक्सफोर्ड में पूर्वी धर्म के एमरिट्स प्रोफेसर, यह विवाद मुख्य रूप से फिट बैठता है। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा एस डॉक्टर एस राधाकृष्ण, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। Very good. अगला क्वेश्चन है, मुक्त भारत के मंत्रियों की पहली केंद्रीय परिषद में प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के अलावा खालिस्तान कैबिनेट मंत्री शामिल थे।
इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों आपको क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी थर्टीन। ठीक है, थर्टीन कैबिनेट मंत्री शामिल थे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारत में सर्वाधिक धन के व्यय को मंजूरी देने का अंतिम अधिकार है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा केंद्रीय संसद, यानी कि option C is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। वेरी गुड। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया गया है कितनी बार? तो भारत की संविधान की प्रस्तावना में संशोधन दोस्तों एक बार किया गया है। ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा अमेंडमेंट एक्ट है दोस्तों? वो बहुत ही फेमस है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जाना जाता है। फोर्टी सेकेंड बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में ये किया गया था। अगला क्वेश्चन है, कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल निम्नलिखित में किसके लिए समर्पित है? जल्दी बताइए। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा स्वामी विवेकानंद, यानी कि option C is the right answer. ठीक है, it was built in 1970 in honour of Swami Vivekananda who is said to have attained enlightenment on the rock. अगला क्वेश्चन है, लाई, लाइसेज फेयर के सिद्धांत का आविष्कार किया था दोस्तों किसने किया था? एडम स्मिथ ने, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। ये दोस्तों याद रखना है। चलिए वेरी गुड। नेक्स्ट है, सुश्री सुजाता वात मनोहर भारत के सर्वोच्च न्यायालय की खालिस्तान न्यायाधीश थी। तो ये दोस्तों सेकंड जज of the Supreme Court of India थी, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संवाद कौमुदी पत्र के संपादक थे। इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा राजा राम मोहन राय, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु पर 12 दिनों तक भारत के प्रधानमंत्री के रूप में किसने कार्य किया?
इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, गुलजारी लाल नंदा, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा, Gulzari Lal Nanda. He was the Prime Minister of uh, India for two short period, 1964 and 1966. अगला क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश का वेतन खालिस्तान अनुसूची में निर्देशित है। तो दोस्तों कौन से शेड्यूल में? ये सेकंड शेड्यूल में, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली बैठक किस शहर में हुई थी? In which city was the first meeting of the Indian National Congress held? इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? बॉम्बे। Very good. 21वें संशोधन द्वारा क्षेत्रीय भाषाओं की सूची में कौन सी भाषा जोड़ी गई? तो ये जोड़ी गई थी दोस्तों कौन सी भाषा? सिंधी भाषा। ठीक है, तो ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। और ये कब हुआ था दोस्तों? 1967 में। 21वां जो संविधान संशोधन था ये 1967 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन महीने से अधिक की अवधि के लिए निवारक निरोध केवल एक सलाहकार बोर्ड की अनुशंसा पर आदेशित किया जा सकता है जिसका अध्यक्ष खालिस्तान का न्यायाधीश होगा। राइट आंसर बताइए। बिल्कुल सही है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर होगा हाई कोर्ट, उच्च न्यायालय। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बनी थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा Lord Dufferin. Option C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, उड़ीसा कैबिनेट द्वारा लिए गए निर्णय के अनुसार राज्य का नया नाम खालिस्तान लिखा जाएगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों आपका उड़ीसा हो जाएगा, यानी कि option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है?
दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ए ओ ह्यूम को, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जम्मू और कश्मीर राज्य की संविधान सभा अस्तित्व में कब आई थी? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा अक्टूबर तीन उन्नीस सौ इक्यावन में, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, वह कौन सा प्रथम भारतीय था जो ब्रिटिश संसद के लिए निर्वाचित हुआ? इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? दादा भाई नेहरू, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रणब मुखर्जी ने राष्ट्रपति चुनाव जीता। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा पी ए संगनामा, यानी कि ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर बन जाएगा दोस्तों, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में घोषित पहला राष्ट्रीय आपातकाल कब तक चल, आ, तक चला, ये आपको बताना है। The first national emergency declared in October 1962। इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा 1968, option D is the right answer. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिटन द्वारा प्रस्तावित वैधानिक जनपद सेवा जिसके तहत परीक्षा की आयु 21 वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दी गई थी, कब लागू हुआ था? इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? 1878 एडी, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। Very good. अगला क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए विशेष अधिकार द्वारा नियुक्त किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर बन जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है, आरटीआई अधिनियम के तहत जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित मामलों में सूचना के अधिकार के निपटान का समय है। <clears throat> तो ये समय दोस्तों आपका थर्टी डेज का है, तीस दिन का, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे राइट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन नर पंथियों में नहीं थे? निम्न में से कौन नरमपंथियों में नहीं थे? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों बाल गंगाधर तिलक, यानी कि option B is the right answer.
अगला क्वेश्चन है, पंजाब को पंजाब और हरियाणा में विभाजित किया गया था। दोस्तों Punjab was split up into Punjab and Haryana किस वर्ष में? बिल्कुल सही आपने कर दिया है आंसर। बिल्कुल देखिए दोस्तों, ये भाषा के आधार पर हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में, यानी कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हिंदी बोलने वालों को यहाँ पे हरियाणा मिल गया था और पंजाबी बोलने वालों को पंजाब। चले, भारत सरकार का पहला विधि अधिकारी है। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, अरे वाह बिल्कुल सही है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। और यार एक बार वीडियो को लाइक तो कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर भी, अगर आपको पसंद आ रहा है तो फटाफट से लाइक करिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए जितने भी हैं। बाकी देखिए आर्टिकल की बात की जाए तो भारत सरकार का पहला विधि अधिकारी कौन है? अटॉर्नी जनरल। और ये किस आर्टिकल में आता है दोस्तों? आर्टिकल सेवेंटी सिक्स में, कई बार एग्जाम में आ चुका है तो इसलिए याद रखेगा। अगला क्वेश्चन है, 1905 में बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड कर्जन ने, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। Very good. अगला क्वेश्चन आता है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन कहाँ से आता है? तो ये आता है दोस्तों समेकित निधि यानी कि कंसोलिडेटेड फंड से, यानी कि ऑप्शन आपका सी करेक्ट बन जाएगा राइट आंसर। और ये आर्टिकल दो सौ छियासठ में आता है दोस्तों, 266, आर्टिकल 266 वन में। अगला क्वेश्चन आता है, फंडामेंटल राइट्स लागू करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा रिट जारी किया जा सकता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा हेबियस कॉर्पस, ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर। ठीक है, पांच रिट्स होती हैं, आप सभी को ये पता ही होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम प्रेसिडेंट था। ये वाला भी अच्छा क्वेश्चन है और बहुत सारे स्टूडेंट इसको गलत कर देते हैं। बदरुद्दीन तैयब जी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, Badruddin Tyabji is the right answer, तो ये आपको याद रखना है। और Badruddin Tyab was the first Indian to practice as a barrister of the high court of Bombay, तो ये भी आपको याद रखना है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाला भी। निम्नलिखित में से किस संशोधन ने सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालय की न्यायिक समीक्षा की शक्ति को कम कर दिया?
दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट ने। ऑप्शन आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला है, जिले के भीतर आपराधिक अदालतों के प्रमुख हैं। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलिए वेरी गुड। अगला क्वेश्चन है, संसद को छोड़कर सभी को हटाए जाने का अधिकार दिया गया है। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा चेयरमैन ऑफ यूपीएससी, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आज़ादी के बाद लोकसभा में पहला अविस-, अविश्वास प्रस्ताव कब लाया गया था? दोस्तों ये लाया गया था आपका 1963 में, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा था कांग्रेस पतन के लिए लड़खड़ा रही है, मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करना है। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा लॉर्ड कर्जन, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, भारत का राष्ट्रपति संसद द्वारा कितनी बार, आ, कितनी बार पारित किए गए गैर धन विधेयक को वापस कर सकता है? केवल दोस्तों एक बार, यानी कि वंस इसका सही आंसर हो जाएगा। Option B is the right answer. Next है, संसद या राज्य विधानमंडल के लिए एक सीट रिक्त घोषित कर सकता है यदि कोई संसदीय सत्रों की अनुमति के बिना सभ्य अनुपस्थित रहता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा 60 डेज, यानी कि 60 दिन के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका ऑप्शन सी बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना अधिवेशन में स्थापित, सॉरी उपस्थित नहीं थे? तो राइट आंसर क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों?
बिल्कुल सही है, जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे आंसर कर रहे हैं सुरेंद्र नाथ बनर्जी दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा, तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट है, लोकसभा का कार्यकाल कितनी बार छह साल तक बढ़ाया गया? दोस्तों बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा है और जल्दी से आप इसका आंसर भी बता दीजिए। इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका हो जाएगा बिल्कुल केवल एक बार, ठीक है, तो वंस इसका सही आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। तो कब बढ़ाया गया था दोस्तों? The first sitting of the fifth Lok Sabha was held in 19 March 1971 में, 1971 में, ठीक है। और ये पांचवी लोकसभा थी दोस्तों, ठीक है, ये आपको जरूर याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित भारतीय नेताओं में से कौन एक ब्रिटिश द्वारा इंडियन सिविल सर्विसेज से बर्खास्त किया गया था? तो यह भी आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? सुरेंद्र नाथ बनर्जी, यानी कि करेक्ट आंसर दोस्तों आपका बी हो जाएगा। वेरी गुड, ठीक है। 1869 में दोस्तों, 1869 में सुंदर सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने प्रतियोगी परीक्षा को मंजूरी दे दी, लेकिन उनकी सही उम्र पर विवाद के कारण रोक लगा दी गई थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा क्षेत्रवार लोकसभा क्षेत्र है? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा Ladakh. Right answer is option C, तो यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, यदि किसी राज्य के निचले सदन के अध्यक्ष इस्तीफा देना चाहते हैं तो उनके त्याग पत्र को संबोधित किया जाना चाहिए। आंसर बताइए क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों डिप्टी स्पीकर इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है, इसको करेक्ट कर लेना, deputy speaker is the right answer, very good. अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा में विपक्ष का पहला नेता कौन था? राज्यसभा में विपक्ष का पहला नेता कौन था? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा? <clears throat> तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कमलापति त्रिपाठी, यानी कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय भारत की संसद की सबसे बड़ी समिति है।
दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा the largest committee of parliament of India is, तो प्राकलन समिति इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। Option B is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सरकारी सॉरी सरकार की व्यय की नियमितता और अर्थव्यवस्था से संबंधित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लोक लेखा समिति is the right answer. अगला क्वेश्चन है, भारत की निम्नलिखित संसदीय समितियों में से कौन सा विभागीय व्यय और अनियमितताओं पर वॉच डॉग के रूप में कार्य करता है? गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, यानी कि option C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य अधिकतम सदस्यों को राज्यसभा भेजता है? जल्दी से आंसर बता दीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य अधिकतम सदस्यों को राज्यसभा भेजता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा Uttar Pradesh. Right answer is option A. देखिए Uttar Pradesh has thirty one the largest number of Rajya Sabha seats. ठीक है, राज्यसभा की इकतीस सीट है दोस्तों उत्तर प्रदेश में से। अगला क्वेश्चन आता है, लोकसभा सचिवालय की देखरेख में आता है, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन अफेयर्स आता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से था? जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या रहेगा। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा Sardar Patel is the right answer. ठीक है, चलिए कलानुक्रमी क्रम में भारत के राष्ट्रपतियों के निम्नलिखित नाम रखें। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा पहला, तीसरा और दूसरा। Option B is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति निम्नलिखित को छोड़कर सभी की नियुक्ति कर सकता है, तो राज्यसभा के सभापति को छोड़कर, यानी कि राइट आंसर आपको ऑप्शन डी बन जाएगा भाई। ठीक है, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के विभाजन को टालने का अंतिम अवसर समाप्त हो गया था।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा कैबिनेट मिशन को अस्वीकार करने के साथ ही, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार प्रदान किए जाते हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आर्टिकल 29 एंड 30 में, यानी कि।
तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो पहला क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था के स्वरूप के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? भारत की इकोनॉमी दोस्तों जो है वो कौन सी इकोनॉमी है? मिश्रित अर्थव्यवस्था है, मिक्स्ड इकोनॉमी है, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए हमारी तीन प्रकार की इकोनॉमी होती है, एक पब्लिक, एक प्राइवेट और एक मिक्स्ड। मिक्स्ड इकोनॉमी जहाँ पर पब्लिक और प्राइवेट दोनों सेक्टर काम करते हैं, तो वैसी हमारी इकोनॉमी है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। पपीते का पीला रंग खालिस्तान के कारण होता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कैरी कॉक्सिन, यानी कि ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सी राइट आंसर। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तृतीय बौद्ध परिषद कहाँ और किससे संरक्षण में आयोजित किया आ, की, की गई थी? किसके संरक्षण में होगा यहाँ पे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राजा अशोक के अधीन पाटलिपुत्र में। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, तृतीय बौद्ध परिषद कहाँ और किसके संरक्षण में आयोजित की गई थी? राजा अशोक के अधीन पाटलिपुत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन फूल का एक नर हिस्सा है? तो राइट आंसर बताइएगा। बिल्कुल पुंकेसर, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा? B is the right answer. चलिए नेक्स्ट, कैंडोलिम समुद्र तट खालिस्तान में स्थित है, तो ये स्थित है आपका कहाँ पर? गोवा में, यानी कि राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, जनवरी 2020 में जारी टॉमटॉम की एक रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा शहर दुनिया का सबसे अधिक ट्रैफिक वाला शहर है? तो दुनिया का सबसे अधिक ट्रैफिक वाला शहर दोस्तों कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बेंगलोर, यानी कि option A is the right answer.
नेक्स्ट, अनअकैडमी पर आप कभी भी कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं या किसी भी स्पेशल क्लास को ज्वाइन करते हैं तो आप स्टडी टेन कोड यूज़ कर सकते हैं। और स्टडी टेन के दोस्तों जो मेरी प्रोफाइल है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर सौरभ मलिक नाम सर्च करके आप मुझे अनअकैडमी पर फॉलो कर सकते हैं। ये सभी एग्जाम के लिए है कोड, तो ये भी चीज़ आप ध्यान रखिएगा। यूपीएससी के लिए भी आप स्टडी टेन कोड यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद पंचायतों के संविधान के बारे में बताता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 243, ठीक है, article 243 B is the right answer. निम्नलिखित में से किस भूमाफिया में स्वेज स्तमज मौजूद है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दीजिए। बिल्कुल सही आंसर किया है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा उत्तरी अफ्रीका और दक्षिण पश्चिम एशिया, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस टीम ने पहली Khelo India ice hockey championship 2020 trophy पुरुष वर्ग जीती? तो देखिए ये हिंदी में गलत लिखा है दोस्तों, ठीक है ना, इसको करेक्ट कर लीजिएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा Ladakh scout regiment centre red team ने, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा। नेक्स्ट है, खालिस्तान ने दुनिया की पहली एंटीबायोटिक की खोज की। तो किसने की है दोस्तों दुनिया की पहली एंटीबायोटिक की खोज? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है, एक विकासशील देश वो होता है जहां खालिस्तान है, जहां पर दोस्तों क्या होता है, growing country is one which स्थिर कीमतों पर जीएनपी बढ़ती है, ठीक है, rising GNP at constant price. तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। फरवरी 2020 में निम्नलिखित में से किसने 10वीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2020 का खिताब जीता? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा, यानी कि option A is the right answer, Haryana is the right answer. Next है, ओठ का ढका हुआ एक प्रकार एक खालिस्तान रोग है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
राइट आंसर हो जाएगा फफूंद, यानी कि option C is the right answer. Indira Sagar बांध जो कि एक ठोस गुरुत्वाकर्षण बांध है, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में। कहाँ पर? Madhya Pradesh is the right answer. Next है, भारत का कौन सा ब्रिटिश वायसराय अठारह सौ चौरासी में लागू किए गए एल्बर्ट विधेयक से जुड़ा था? तो which British viceroy of India was associated with the Albert bill enacted in 1884। और देखिए दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक करते हुए चलिए साथ साथ में, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो Lord Ripon is the right answer. Please like जरूर करिएगा भाई। जनवरी 2020 में शुरू किए गए भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के एक हिस्से के रूप में किस राज्य में दो दिवसीय उड़ीसा महोत्सव शुरू हुआ? आंसर बता दीजिए मेरे प्यारे दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Gujarat. Gujarat is the right answer. तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वांगला महोत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य का फसल त्योहार है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, मेघालय, यानी कि option C is the right answer. Bharat का कौन सा क्षेत्र देश का पहला एयर डिस्पेंसरी पाने के लिए निर्धारित है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? नॉर्दर्न ईस्टर्न स्टेट, यानी कि option B is the right answer. Next है, कई समुद्री जानवर अपने खोल को बनाने के लिए समुद्र के पानी में घुले हुए खालिस्तान का प्रयोग करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल carbonate is the right answer, यानी कि ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। पंचवर्षीय योजना के आंतरिक विशेष पोषण के लिए सरकार खालिस्तान पर निर्भर करती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सार्वजनिक उधार, यानी कि public borrowing and deficit financing. आमतौर पर बौद्ध साहित्य किस भाषा में लिखा गया था?
तो ये किस भाषा में लिखा गया था? In which language were the Buddhist literacy work generally written in Pali language? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शहर भूमध्य रेखा के सबसे करीब है? तो कौन सा शहर भूमध्य रेखा के सबसे करीब है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्विटो, यानी कि D is the right answer. Next है, निम्नलिखित में से कौन भरतनाट्यम का प्रसिद्ध नर्तक नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दीजिए क्या रहने वाला है। तो झावरी सिस्टर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नई आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान भारत के वित्तीय मंत्री कौन थे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Who was the finance minister of India during the new economic policy? Manmohan Singh इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। Manmohan Singh is the right answer. निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कालीबंगा से पुरातात्विक अवशेषों के रूप में नहीं मिला था? राइट आंसर हो जाएगा युगल समाधि, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। सिखों के दसवें और अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल कहाँ है? आंसर बताइए। तो पटना साहिब पर है, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। यदि किसी नागरिक के किसी मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वह सीधे भारत के सर्वोच्च न्यायालय में जा सकता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्टिकल 32, यानी कि option A is the right answer. Next है रद आ, हाँ रंध की गार्ड कोशिकाओं का कार्य क्या है? What is the function of guard cell of stomach? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा both opening and closing stomach, यानी कि स्टोमेटा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा C right answer. Next question है आपका, अंकिया नट का एक नृत्य है। Ankiya Nat is a dance form of.
बिल्कुल ये डांस फॉर्म है दोस्तों असम का, यानी कि ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान कहता है कि सभी नागरिकों को अभिव्यक्ति और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है, यह किस लेख का लेख के तहत आता है? तो दोस्तों ये आता है आपका आर्टिकल 19 के तहत, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित ग्रंथियों में से किसे मास्टर ग्रंथि के रूप में भी जाना जाता है? Which of the following gland is also known as master gland? <clears throat> तो पिट्यूटरी ग्लैंड को दोस्तों मास्टर मास्टर ग्लैंड के नाम से जाना जाता है। रिपीटेड क्वेश्चन है, एग्जाम में आगे भी आ सकता है। नेपाल ने अपना सत्तरवां राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस किस तारीख को मनाया? तो Nepal celebrate its seventeenth national democracy day on which date? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 19 फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, खालिस्तान को विद्युत के जनक के रूप में जाना जाता है। Who is known as father of electricity? तो माइकल फैराडे को दोस्तों फादर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के रूप में जाना जाता है। लाल रक्त वाहिका आर बी सी में निम्नलिखित में से किस जानवर में न्यूक्लियस है? तो किस में है दोस्तों? कैमल में, ऊंट में, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद ग्राम पंचायतों का संगठन बताता है? आंसर क्या हो जाएगा? तो आर्टिकल 40 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। Pulitzer Prize is given in the field of, तो Pulitzer Prize is given in the field of journalism, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। आलू का वनस्पतिक नाम क्या है? What is the botanical name of potato? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोलेनम ट्यूबरस, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ब्रिटिश संसद द्वारा निम्नलिखित गवर्नर जनरल में से किस महाअभियोग किया गया था? किस पर महाभियोग या इम्पीचमेंट लगाया गया था? तो वारन हेस्टिंग इस क्वेश्चन का दोस्तों क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य बिरजू <clears throat> महाराज से संबंधित है? सॉरी <clears throat> सॉरी तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कथक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरस्वती सम्मान पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो सरस्वती सम्मान जो है ये दोस्तों किस क्षेत्र में दिया जाता है? लिटरेचर यानी कि साहित्य के क्षेत्र में। ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा प्रयोजक क्षेत्र क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक है? यानी कि which among the following sponsor regional rural bank. तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय वाणिज्यिक बैंक यानी कि नेशनल कॉमर्शियल बैंक इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मिट्टी में एल्युमिनियम और लोहे के ऑक्साइड की उच्च सामग्री हो, आ, होती है, जैसे खालिस्तान के रूप में भी जाना जाता है, जिसे खालिस्तान के रूप में भी जाना जाता है। <clears throat> इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पेडलफ मिट्टी। ऑप्शन आपका सेकंड राइट आंसर हो जाएगा। The world outside my window is written by which author? तो ये किस ऑथर के द्वारा लिखी गई है? रस्किन बॉन्ड के द्वारा। नेक्स्ट है, सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश भी खालिस्तान से होकर गुजरता है। Latitude which pass through Sikkim is also pass through Rajasthan, यानी कि right answer is option B. निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत का तवांग के पास भूमि विवाद है? देखिए तवांग जो है ये लोकेशन पड़ती है अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, और इस पे जो विवाद है वो चाइना के साथ में है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक पादप हार्मोन नहीं है? तो थायरोक्सिन इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा राइट आंसर, यानी कि option D is the right answer. Next है, नेफ्रॉन मानव शरीर की निम्न में से किस प्रणाली से संबंधित है? बिल्कुल दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्सर्जन तंत्र से, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर। खून को जमाने के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? खून को जमाने के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? तो विटामिन के इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कार के लिए कौन जाने जाते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सर टिम बर्नर्स-ली, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी गलत है? इसका राइट आंसर बताइएगा। बिल्कुल यहाँ पे जो डी वाला है ये गलत है। निम्नलिखित में से कौन रेखा दी अनटोल्ड स्टोरी पुस्तक के लेखक है, जो एक अनुभवी अभिनेत्री रेखा की जीवनी है? लेखक आपसे पूछे गए हैं यासर उस्मान, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। किस बाजार में कुछ फार्मों के बाजार या उद्योग का प्रमुख है? बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ओलिगोपोली, ठीक है ना। हाँ, oligopoly is the right answer. Bardoli Satyagraha आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व जो है वो किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। Option C is the right answer. भारतीय अशांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? Who is known as the father of Indian unrest? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार से आच्छादित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वेस्टर्न घाट। पृथ्वी और बाहरी अंतरिक्ष के बीच की अंतिम सीमा को कहा जाता है, तो ये कहा जाता है मैग्नेटोबस, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। सार्वभौमिक स्वीकृति कौन सा रक्त समूह है? कौन सा ब्लड ग्रुप दोस्तों यूनिवर्सल एक्सेप्टर है? तो यूनिवर्सल एक्सेप्टर ग्रुप जो होता है वो होता है ए बी पॉजिटिव, और यूनिवर्सल जो डोनर होता है, जो डोनेट कर सकता है किसी को भी, वो आपका कौन सा होता है? O positive. MNREGA योजना के तहत सामाजिक अग्रणिक समिति का चयन कौन करता है?
इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्राम सभा, यानी कि option B is the right answer. निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक शशि थरूर द्वारा लिखी गई है? तो which of the following is a book written by Shashi Tharoor? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा an era of darkness, era of darkness. Next है, बाबरनामा किस भाषा में लिखा गया था? तो Baburnama was written in which language? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चगतई तुर्की, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। बीजापुर राज्य के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? तो बीजापुर राज्य के संस्थापक इनमें से कौन थे? बिल्कुल सही है, यूसुफ आदिल शाह, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने अलाई दरवाजा का निर्माण किया था? वो अमंग द फॉलोइंग बोल दी अलाई दरवाजा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी, यानी कि option C is the right answer. निम्नलिखित में से कौन पशु कोशिकाओं में मौजूद नहीं है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा कोशिका भित्ति, यानी कि सेल वॉल्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1608 में कैप्टन विलियम हॉकिंस को सम्राट खालिस्तान के दरबार में सूरत की एक फैक्ट्री खोलने की अनुमति लेने के लिए भेजा। तो राइट आंसर बताइएगा दोस्तों क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जहांगीर, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, who is the author of the book Buddha and his Dhamma? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी आर अंबेडकर, यानी कि option C is the right answer. Sri Lanka में निम्न में से कौन सी सबसे ऊंची चोटी है? तो श्रीलंका की सबसे ऊंची चोटी है माउंट पेंड्रो, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बताइएगा। बिल्कुल kabaddi is the right answer, ठीक है। Which of the following is the national sport of Bangladesh? तो कबड्डी हो जाएगा सही आंसर। हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इस द्वीप का नाम बदल के अभी क्या कर दिया है? स्वराज द्वीप। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा।
नेक्स्ट है चेपू खालिस्तान का एक अनूठा सांस्कृतिक प्रतीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नेपाल, नेपाल का। नेक्स्ट है बलीडर शब्द किस खेल से संबंधित है? ब्लैडर शब्द एसोसिएटेड विद विच स्पोर्ट? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों बॉक्सिंग से। जामदानी बुनाई की पारंपरिक कला की शुरुआत खालिस्तान में हुई थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बांग्लादेश, यानी कि option D is the right answer. लेखा महानियंत्रक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। सोमा रॉय बर्मन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। निम्नलिखित निम्नलिखित शास्त्रीय नृत्यों और अपने मूल स्थानों में से कौन सा गलत तरीके से मिलान किया जाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? Option D. 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन निम्नलिखित में से किस एजेंसी की स्थापना की गई थी? तो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। यदि सरकारी व्यय चालू खाते पर सरकार के राजस्व से अधिक हो जाते हैं तो क्या स्थिति होगी? तो उस कंडीशन को क्या बोलेंगे? बिल्कुल दोस्तों उसे बोलेंगे घाटे बजट, यानी कि deficit budgeting. Option A right answer हो जाएगा। सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? बहुत ही इजी है। सत्यमेव जयते शब्द दोस्तों मुंडकोपनिषद से लिया गया है, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। पिछड़े झुकने की आपूर्ति वर्ग किस बाजार से संबंधित है? Backward bending supply curve belong to which market? तो ये किस मार्केट को बिलोंग करता है? इसका सही आंसर दोस्तों लेबर हो जाएगा, यानी कि option B is the right answer. संविधान का कौन सा भाग केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय संबंधों का वर्णन करता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल part twelve is the right answer. Next है, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में दलबदल विरोधी कानून दिया गया है?
तो दल बदल विरोधी कानून दोस्तों जो दिया गया है वो 10वीं अनुसूची में दिया गया है। देखिए अगर क्वेश्चंस आपको पसंद आ रहे हैं ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट, और अनअकैडमी पे जाके अभी सौरभ मलिक नाम सर्च करके S A U R A B H ये नाम सर्च करके फॉलो कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे मैं आपको 5000 GK के क्वेश्चंस की सीरीज करा रहा हूँ। टाइमिंग है 3:30 बजे, जब आप इस वीडियो को देख रहे होंगे तब भी आप वो वीडियो देख सकते हैं जाके 3:30 बजे और रात के 11 बजे। दो क्लास हो रही है दोस्तों, जिसमें लाइव मैं पढ़ा रहा हूँ, एक घंटे की, डेढ़ दो घंटे की भी क्लास होती है और रेगुलर हो रही है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, स्टडी टेन जी के सर्च करके टेलीग्राम पे आपको सारी वीडियोज़ के लिंक मिल जाते हैं, ठीक है। तो फटाफट जाके अभी फॉलो कर लीजिए और मिलते हैं अभी आगे के क्वेश्चन इसी के सीरीज में चलते रहेंगे, तो आगे की वीडियो को फॉलो करते रहिएगा। आगे के क्वेश्चंस अभी इसी वीडियो में कंटिन्यू रहेंगे, तो आप पूरी वीडियो को देखिएगा। इससे पहले भी मेरी 2 से 3-4 वीडियो आ चुकी है 1000 जी के क्वेश्चंस की, आप उन्हें भी देख सकते हैं। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं फिर अभी आगे के पीडीएफ में। ये पीडीएफ यहीं तक थी, दूसरी पीडीएफ पे चलते हैं।
डी हो जाएगा। गॉट it. चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, राज्यसभा किसी भी धन से संबंधित कानून को अस्वीकार नहीं कर सकती है, लेकिन इसके लिए विलंब कर सकती है, कितने दिनों तक देरी हो सकती है ये आपको बताना है, यानी कि कितने दिनों तक उसको अपने पास होल्ड कर सकती है बिल को। तो जल्दी से बताइए। देखिए राज्यसभा जो है वो केवल 14 डेज के लिए होल्ड कर सकते हैं और उसके बाद में वो बिल पास माना जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस देश को पहले न्यू ग्रेनाडा के नाम से जाना जाता था? तो जल्दी से बताइए गाइज। देखिए एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए जितने भी आपके पास ग्रुप हैं, तभी मजा आएगा भाई, है ना, और लाइक भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका क्या? कोलंबिया, बिल्कुल सही है भाई, वेरी गुड। ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, वेल डन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से बताइए, हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? अच्छा, यहाँ पे आ रहे हैं अलग अलग आंसर आ रहे हैं दोस्तों, 6 अगस्त को, ठीक है। यूएसए ने हिरोशिमा शहर पर 6 अगस्त को बम गिराया था 1945 में, तो ये आपको याद रखना है।
और देखिए किसी को भी अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है ना, तो आपको ये कोड जरूर याद रखना है, विदाउट एनी स्पेस लगाना है, study ten S T U D Y one zero without any space, ठीक है। चाहे आपका ssc हो, बैंक हो, railway हो, कोई भी एग्जाम हो, तो आप उसके लिए इसको लगाइए और ज्वाइन कर लीजिए। भारत सरकार ने कब प्रोजेक्ट स्नो लेपार्ड लॉन्च किया था? जल्दी बताइए। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 2003 नहीं होगा भाई, 2009 होगा, ठीक है। 2002 नहीं होगा, 3 भी नहीं होगा, 12 भी नहीं होगा, तो 2009 इज द राइट आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इजुतचन पुरस्कारम किस राज्य का सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार है? जल्दी बताइए। वेरी गुड दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा Kerala. Option A is the right answer. Very good. Next हमारा क्वेश्चन क्या कहता है देख लेते हैं। यह सिक्किम के लिम्बो समुदाय का एक पारंपरिक साधन है। <clears throat> सॉरी, जल्दी बताइए गाइज, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल सयाबरंग। ये एक जैसे दोस्तों आपने ढोल देखा है जो शादी ब्याह में बजता है, वैसा ही होता है, बट ये साइज में काफ़ी बड़ा होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए, सबसे पहले कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व स्थापित किया गया था? चारों में से कौन सा रहेगा सही आंसर? विच बायोस्फीयर रिजर्व की बात कर रहा हूं मैं, ध्यान से सुन लीजिएगा। The first to be stabilised. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों? काफ़ी सही जा रहा है, नीलगिरी, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। देखिए आंसर करते रहिए और अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करते रहिए बीच बीच में, और लाइक भी करते रहिए। नेक्स्ट है, भारतीय चुनावों में उपयोग की जाने वाली इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन अधिकतम खालिस्तान वोट रिकॉर्ड कर सकती है। आपसे ये पूछा गया है कि जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन होती है दोस्तों, वो मैक्सिमम कितनी वोट काउंट कर सकती है? तो दोस्तों ये वाली मशीन केवल 2000 वोट ही काउंट कर सकती है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, तो याद रखिएगा ये। अगला क्वेश्चन है आपका, आईएएफ की सबसे बड़ी कमान कौन सी है? आईएएफ की सबसे बड़ी कमान दोस्तों कौन सी है? फटाफट आंसर बताइए। Western air command, very good. Option दोस्तों आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी कब बनाया गया था? चलिए बताइए।
When was Shimla made summer capital? 1864 में, ठीक है, 1864 is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल का नारा क्या है? दोस्तों बताइए भारतीय रेल का नारा क्या है? चलिए काफ़ी सही आंसर आ गया है। भारतीय रेल का नारा दोस्तों लाइफलाइन ऑफ द नेशन है, यानी कि आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। स्पीड तो ठीक है ना, ज़्यादा तो नहीं है स्पीड। चलिए, भारत ने पहली बार ओलंपिक में भाग कब लिया था? दोस्तों भारत ने ओलंपिक में पहली बार भाग लिया था 1900 में। तो यहाँ पे आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? सी राइट आंसर बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कॉफी की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? Where does coffee originate from? Where does coffee originated from? देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों इथोपिया हो जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट ब्राजील लगा रहे हैं, Brazil is not a right answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, संविधान की प्रारूप समिति के आ, समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? तो मेरे प्यारे दोस्तों काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और आपका आंसर भी आना स्टार्ट हो गया है। Jawaharlal Nehru is the right answer. तो जवाहरलाल नेहरू आपको आंसर टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखित संविधान की अवधारणा पहला जन्म खालिस्तान से हुआ था, यानी कि रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन होता है। देखिए जैसे हमारा रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, बहुत सारी कंट्री का रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, बहुत क्या क्या मैक्सिमम का। अब ये सबसे पहले स्टार्टिंग कहाँ से हुई थी कि हर एक देश का रिटर्न या फिर अनरिटर्न भी होता है बहुत देश का, बट रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ से स्टार्ट हुआ था? ये दोस्तों यूएसए से हुआ था, यानी कि यूएसए का सबसे पहला लिखित संविधान है। और अगर सबसे बड़े संविधान की बात की जाए तो दोस्तों किस देश का रहेगा, जल्दी से कमेंट करके बताइए, और यहाँ पे भी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यों के संदर्भ में खालिस्तान का सबसे बड़ा अधिकर क्षेत्र है। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, गुवाहाटी हाई कोर्ट, यानी कि ऑप्शन आपका वन राइट आंसर हो जाएगा। Well done. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, हॉकी विश्व कप खालिस्तान वर्ष के अंतराल के बाद आयोजित किया जाता है।
तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फोर, चार वर्षों के बाद। हॉकी का जो विश्व कप होता है दोस्तों वो आपका चार वर्षों के अंतराल में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पीली नदी है, येलो रिवर इज। तो गाइज येलो रिवर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? हाँ हाँ, ये आपका हो जाएगा होंग हो, यानी कि option C is the right answer. देखिए रिवर चाइना में है दोस्तों, नाम से ही पता चल रहा है कहाँ पर है, चाइना में है, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट, सूर्य की सतह का तापमान क्या है? दोस्तों जल्दी बताइए सूर्य की सतह का तापमान कितना है? बिल्कुल, what is the surface temperature of sun? तो 5778 इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि option C is the right answer. Well done. Next question है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे बड़ा आदर्शीय लवण अर्धभूमि है? In India which of one of the following state has the largest inland saline wetland? तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा बहुत ही बढ़िया, राजस्थान यहाँ पे आंसर आ रहा है, ठीक है, तो राजस्थान दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। वेल डन, बहुत ही बढ़िया। अगला क्वेश्चन आता है, आलू की उत्पत्ति किस स्थान से हुई मानी जाती है दोस्तों? यानी कि आलू की उत्पत्ति कहाँ पर हुई थी? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल दक्षिण अमेरिका, यानी कि South America is the right answer. तो यह आपको याद रखना है, आलू की उत्पत्ति किस स्थान से हुई मानी जाती है? साउथ अमेरिका से। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका के किस राज्य में डेथ वैली स्थित है? In which state of United State Death Valley is located? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कैलिफोर्निया। बहुत ही बढ़िया आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों, D right answer. Very good. Next question है, शब्द सफेद कोयला कभी-कभी निम्नलिखित में से किसके लिए संदर्भित होता है?
तो गाइज इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह आपका हो जाएगा बिल्कुल हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि पन बिजली। राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। Well done. नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यह पुस्तक किसने लिखी है, the man who killed Gandhi. ये किसने लिखी है भाई? यह पुस्तक किसने लिखी है दोस्तों, the man who killed Gandhi. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा नाथूराम गोडसे। ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बी राइट आंसर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन चट्टान का एक प्रकार नहीं है? तो देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे सी वाला जो ऑप्शन है दोस्तों वो करेक्ट हो जाएगा, तो याद रखना। चलिए अगला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे ऊंचा प्रवेश द्वार कौन सा है? Which is the highest gateway in the world. दोस्तों क्वेश्चन है which is the highest gateway in the world. तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा बिल्कुल बुलंद दरवाजा। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, बुलंद दरवाजा इज द राइट आंसर. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरीना बीच किस राज्य में स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या रहेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा, तो गाइज यहाँ पे देखिए ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये कहाँ पर है, ये तमिलनाडु में है। कहाँ पर दोस्तों? तमिलनाडु। तो यह आपको याद रखना है भाई। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2020 तक श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? As of February 2020 who is the president of Sri Lanka. दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा गोताबाई राजपक्षे, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। फरवरी 2020 तक श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? गोताबाई राजपक्षे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2020 तक श्री भूपेश बघेल निम्नलिखित में से किस राज्य के मुख्यमंत्री है? ये आप जल्दी से बता दीजिए, राइट आंसर क्या रहेगा।
इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा Chhattisgarh. Right answer is option C. जनवरी 2020 तक श्री भूपेश बघेल निम्नलिखित में से किस राज्य के मुख्यमंत्री है? Chhattisgarh is the right answer. Next है, उस भौतिक विज्ञानी का नाम बताएं जिसे न्यूट्रॉन की खोज का श्रेय दिया जाता है। 1932 की इस खोज के कारण उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, जेम्स चैडविक, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, James Chadwick is the right answer. Next question है, निम्नलिखित में से किस खेल के लिए द्रोणावल्ली हरिका को प्रतिष्ठित पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? चेस इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। Chess is the right answer, तो ये आपको याद रखना है। Well done. नेक्स्ट है, लगातार चार टेस्ट सीरीज में दोहरा शतक लगाने वाले पहले और वर्तमान में एकमात्र बल्लेबाज कौन है? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? Well done, Virat Kohli. Right answer दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, Virat Kohli is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। कोलाथुनाडु, वल्लुवनाड और थेकू कुकुर भारत के किस राज्य में प्राचीन काल के राज्य थे? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा केरल, यानी कि option B is the right answer, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, सर थॉमस रो इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम से आधिकारिक राजदूत के रूप में किस मुगल साम्राज्य के दरबार में आया था? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Jahangir. Well done, Jahangir is the right answer और इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट हो जाएगा, उस मीडिया कंपनी का नाम बताएं जिसने 21वीं सदी के फॉक्स के शानदार स्टूडियो को खरीदा है।
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल उस मीडिया कंपनी का नाम बताइए जिसने 21वीं सदी के फॉक्स के शानदार स्टूडियो को खरीदा है। तो डिज्नी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, यानी कि option A is the right answer. ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का अधिक सामान्य नाम क्या है? What is the more common name for solid carbon dioxide? Guys इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा सूखी बर्फ, यानी कि dry ice. Very good. Next है, इनमें से कौन सी हड्डी मानव कान का हिस्सा नहीं है? तो इनमें से कौन सी हड्डी दोस्तों मानव कान का हिस्सा नहीं है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा फीमर, यानी कि ऑप्शन सभी को पता है फीमर जांघ की हड्डी है, तो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन बन गया। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी पुस्तक सलमान रुश्दी द्वारा नहीं लिखी गई है? तो जल्दी से बताइए। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? है ना, एरा ऑफ डार्कनेस दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, option B is the right answer, तो ये आपको याद रखना। विश्व खाद्य कार्यक्रम संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा रोम। कहाँ पर है? रोम में, यानी कि option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट है, जीएसटी परिषद द्वारा लॉटरी पुस्तकों के लिए निर्धारित की गई सामान्य जीएसटी दर क्या है? जल्दी से आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा आपका क्या? 28%, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत से किसने करतारपुर कॉरिडोर का उद्घाटन किया और सिखों के संस्थापक गुरु नानक देव के अंतिम विश्राम स्थल पर तीर्थयात्रियों के पहले सेट को झाड़ी दिखाकर रवाना किया, सॉरी झंडी दिखाकर रवाना किया? तो राइट आंसर बताइए क्या रहेगा दोस्तों? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी। ठीक है भाई, चलिए वेरी गुड। अगला क्वेश्चन आता है, लगभग 600 वर्षों के लिए त्याग दिए जाने वाले के बाद सांची की खोज की आ, किस वर्ष में हुई थी? तो राइट आंसर बताइए। लगभग 600 वर्षों के लिए त्याग दिए जाने वाले जाने के बाद सांची की खोज किस वर्ष में हुई थी? तो 1818 इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी कि option C is the right answer. Very good. Next है, इनमें से कौन सा शब्द घरेलू कुत्तों के वैज्ञानिक अध्ययनों को संदर्भित करता है?
गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा साइनोलॉजी, यानी कि option B is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है अराकू घाटी एक पर्यटक स्थल दक्षिण भारत के किस शहर के पास स्थित है? Very good. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा विशाखापट्टनम, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है विपुल भारतीय चित्रकार कबूल फिदा हुसैन ने मुख्य रूप से अपने चित्रों में जीवंत और मुक्त आत्मा का चित्रण करने के लिए इनमें से किस जानवर का इस्तेमाल किया? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा हॉर्स, घोड़े। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है प्राचीन शहर हम्पी के खंडर विजयनगर की राजधानी वर्तमान भारतीय राज्य में स्थित है। तो ये स्थित है दोस्तों कर्नाटका में, यानी कि आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। Well done. नेक्स्ट है निम्नलिखित में से क्वेश्चन है दोस्तों आपका, निम्नलिखित में से किसने फिल्म मिशन मंगल में प्रमुख महिला की भूमिका निभाई जो मंगल ग्रह पर भारत के पहले मिशन के पीछे महिलाओं की नाटकीय सच्ची कहानी बताती है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आ, आ, हो जाएगा आपका विद्या बालन, यानी कि ऑप्शन आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इनमें से कौन सी संस्था भारत में रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को ठीक करती है? रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को ठीक करती है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा भारतीय reserve bank RBI. Very good. लाल कृमियों में खालिस्तान नामक एक संरचना होती है, उन्हें अपने भोजन को पीसने में मदद करती है। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा गिजाई, यानी कि option B is the right answer, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है उस लेख का नाम बताइए जिसने अपनी पुस्तक एन यहाँ पे है an era of darkness the British empire in India के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2019 जीता।
दोस्तों सही आंसर हो जाएगा Shashi Tharoor. Option A is the right answer. Very good. Next question है, वीरव्रत स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक और नारीवादी सावित्रीबाई फुले भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से हैं? तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कहाँ से है? महाराष्ट्र से, यानी कि option C is the right answer. Next question है, अरब दुनिया के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले शासक के आ, सुल्तान खालिस्तान सुल्तान के कबूस बिन सैयद और हाल ही में चुपचाप कूटनीति के लिए एक प्रतिष्ठा के साथ निधन हो गया, ये आपको बताना है। तो गाइज इस क्वेश्चन का ओमान बिल्कुल सही है, option D is the right answer. Karnataka के लिए जिले में ब्रह्मगिरी वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों कोंडागू, यानी कि option D is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। Well done. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस त्योहार का अर्थ है देवताओं की मैरी बनाना? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों लाई हरोबा, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा Lai Haraoba. Very good, well done. अगला क्वेश्चन है, बॉम्बे अब मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया की नींव किस वर्ष रखी गई थी? यह आपको बताना है। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 1911 में। तो right answer is option B, ये आपको याद रखना है। Very good. नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, 2019 की ब्रांड वित्तीय राष्ट्रीय रैंकिंग में भारत का की स्थिति क्या थी, ये भी आपको बताना है दोस्तों, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सेवंथ, ठीक है, यानी कि आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सिरका का प्रमुख घटक है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा एसेटिक एसिड, यानी कि option D is the right answer. Very good. Next है, निम्नलिखित में से कौन एक कशेरुक नहीं है?
तो which of the following is not a vertebrate, तो इसका सही आंसर हो जाएगा घोंगा, option D is the right answer. Next है, नंदा वंश का अंतिम शासक निम्नलिखित में से कौन था? तो नंदा वंश का दोस्तों शासक निम्नलिखित में से कौन था? धनानंद, यानी कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है भाई। नेक्स्ट है, माधवपुर मेला निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या बन जाएगा? देखिए यार, एक बार तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ बहुत देर से आप शेयर नहीं कर रहे हैं, तो फटाफट एक बार शेयर करिए, मज़ा तभी आएगा जब आप शेयर करेंगे। देखिए गुजरात इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, Gujarat is the right answer, तो ये आपको याद रखना है। शेयर कर दीजिए भाई। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
तो thank you so much guys, आपने इस सेशन को पूरा एंड तक देखा। आई होप कि आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर लीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.